जब भी किसी यूट्यूबर का चैनल मोनेटाइज होता है तो उसे बहुत खुशी होती है और उससे भी ज़्यादा खुशी उसे तब महसूस होती है जब वह अपने youtube channel पे अपनी youtube earning को चेक करता है। अगर कोई भी व्यक्ति अपनी मेहनत की कमाई देखता है तो उसे अलग ही आनंद महसूस होता है। ऐसे ही अगर कोई भी यूट्यूबर अपनी अर्निंग को अपने youtube channel पे देखता है तो उसे बहुत खुशी महसूस होती है। लेकिन बहुत से नए यूट्यूबर को यह नहीं पता होता कि वह अपने youtube channel पे अपनी अर्निंग को कैसे चेक कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने youtube channel पे होने वाली अर्निंग को कैसे चेक कर सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम ना खराब करते हुए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को और चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर।
अपने youtube channel की अर्निंग चेक करने के लिए पहले हमें अपने मोबाइल में ओपन करना है Google Chrome. Google Chrome open करने के बाद उसे डेस्कटॉप मोड में ऑन कर लेना है। उसके लिए हम यहाँ पे देखो तीन बिंदु दिखाई दे रहे हैं, इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर ऑप्शन आ गया है डेस्कटॉप साइट का। इसके आगे जो आपको ये बॉक्स दिखाई दे रहा है उस पर आप टिक कर देंगे तो हमारा जो क्रोम है अब वो डेस्कटॉप मोड में ऑन हो गया है। अब हमें क्रोम में यूट्यूब ओपन करना है तो हम यहाँ पे टाइप करते हैं W W dot YouTube dot com. YouTube open होने के बाद आपको अपने उस youtube channel से यहाँ पे लॉगिन कर लेना है जिसकी अर्निंग आपको चेक करनी है। मैंने पहले से ही यहाँ पे लॉगिन किया हुआ है। लॉगिन करने के बाद हम अपने चैनल के लोगो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखो यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है यूट्यूब स्टूडियो, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए लेफ्ट हैंड साइड में हमें बहुत सारे ऑप्शन यहाँ दिखाई दे रहे हैं। ये तीसरे नंबर का ऑप्शन है एनालिटिक्स का, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। एनालिटिक्स पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने यहाँ बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, जैसे कि ओवरव्यू, कंटेंट, ऑडियंस, रेवेन्यू और रिसर्च। हम ये चौथे नंबर का जो ऑप्शन है रेवेन्यू, यहाँ पर क्लिक करेंगे। रेवेन्यू पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने हमारे चैनल की जो अर्निंग है वो यहाँ पर दिखाई दे रही है। यहाँ देखिए लिखा हुआ है एस्टिमेटेड रेवेन्यू। थोड़ा मैं इसे बड़ा करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आ गया है एस्टिमेटेड रेवेन्यू। अभी जो हमें यहाँ पे अर्निंग दिखाई दे रही है वो हमारे चैनल की पिछले 28 दिन की अर्निंग है। अब ये हमें कैसे पता चला कि हमारे चैनल पे ये जो अर्निंग है 28 दिन की है, तो इसके लिए हम पहले इसे थोड़ा छोटा कर लेते हैं और देखो यहाँ पर दिखाई दे रहा है लास्ट 20 डेज, तो यानी ये जो अर्निंग है यहाँ पे वो हमें पिछले 28 दिन की शो कर रही है। अब आपको अपने चैनल पे 28 दिन से कम या 28 दिन से ज़्यादा की अर्निंग चेक करनी है तो उसके लिए सिंपल हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए ड्रॉप डाउन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे सामने यहाँ बहुत सारे ऑप्शन आ गए, जैसे कि last seven days, last twenty days, last ninety days, last three sixty five days और लाइफ टाइम। अब आपको जितने दिन की भी अपने चैनल की अर्निंग चेक करनी है आपको सिंपल उस ऑप्शन पे यहाँ क्लिक कर देना है। मान लीजिए अभी मुझे पिछले 90 डेज की अर्निंग चेक करनी है तो मैं यहाँ लास्ट 90 डेज पे क्लिक करता हूँ तो हमारे चैनल पे पिछले 90 दिन की जो अर्निंग है वो यहाँ पर दिखाई देने लगेगी। तो इस तरीके से आप अपने चैनल पे अपने दिनों के अनुसार अपने चैनल की अर्निंग को चेक कर सकते हैं। अब देखो नीचे हमें यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस और दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे देखो दिखाई दे रहा है how much you are earning, उसके नीचे यहाँ पे मंथ लिखे हुए हैं, तो इसका मतलब है कि आपको किस मंथ में कितनी कमाई हुई है वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। उसके आगे आपको दिखाई दे रहा है कंटेंट परफॉर्मेंस, ठीक है। इसमें जो है आपको ये एस्टिमेटेड रेवेन्यू आपका दिखाई दे रहा है, अर्निंग दिखाई दे रही है। इसमें आपको बताया जा रहा है कि आपके किस कंटेंट से आपको कितनी कमाई हो रही है। जैसे अभी यहाँ पे वीडियो सेलेक्ट हुआ हुआ है तो यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि आपके जो वीडियो से आपको कितनी अर्निंग हुई है। आप शॉर्ट्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शॉर्ट्स के बारे में दिखाएगा कि आपको अपने शॉर्ट्स से कितनी अर्निंग हो रही है। आप लाइव पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बताएगा कि आपको अपने लाइव करने से आपके चैनल पे कितनी अर्निंग आपको हुई है। इसके बाद थोड़ा नीचे आएंगे, how you make money, ठीक है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि किस तरीके से आपके चैनल पे आपको कमाई हो रही है। थोड़ा हम इसे बड़ा कर लेते हैं। यहाँ पे नीचे दिखाई दे रहा है वॉच पेज एड्स, यानी आपको जो आपके चैनल पे एड से कमाई हुई है वो कितनी हुई है, और YouTube प्रीमियम से कितनी कमाई हुई है वो आगे शो कर रही है, और शॉर्ट्स फीड से कितनी कमाई हुई है वो यहाँ पर शो कर रही है। नीचे दिखाई दे रहा है फैन फंडिंग। फैन फंडिंग का मतलब है अगर कोई भी सब्सक्राइबर आपको कोई सुपर थैंक्स देता है या सुपर चैट वगैरह देता है, यानी उससे जो आपको कमाई हुई है वो यहाँ पर शो करेगी। अब हम थोड़ा सा इधर आते हैं। अब यहाँ पे दिखाई दे रहा है टॉप अर्निंग कंटेंट, तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि आपके किस कंटेंट से किस वीडियो से आपको ज़्यादा कमाई हो रही है या किस वीडियो से कितनी कमाई हो रही है, तो वो यहाँ पर आपको दिखाई देगी। जैसे कि मेरे कंटेंट पे दिखाई दे रहा है, मेरी ये वाली वीडियो है ओपन कैमरा की, तो सबसे ज़्यादा अभी जो कमाई हो रही है मेरे चैनल पे वो इस वीडियो से हो रही है, उससे कम नीचे दिखाई दे रही है दूसरी वीडियो। इसी तरीके से आपको यहाँ पर सारी अर्निंग शो करती रहेगी। अब उसी तरीके से यहाँ पे कुछ नीचे दिखाई दे रहा है वॉच पेज एड्स, तो यहाँ पर आपको बताया जाता है कि आपके चैनल पे जो एड्स आ रहे हैं किस तरीके एड से आपको कितनी कमाई हो रही है। तो इस तरीके से आप अपने youtube channel की अर्निंग को बहुत ही आसानी से चेक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अभी तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।